Hello students, welcome back to the YouTube digital classroom of Lalbagh Girls Intermediate College. मैं Mrs N Singh class twelve. आज आप पढ़ेंगे फोर्थ चैप्टर विचारक, विश्वास और इमारतें, यानी Thinkers Beliefs And Buildings. सबसे पहले हम इसी नाम को समझ लेते हैं, विचारक। विचारक का मतलब है वे कौन-कौन से ऐसे लोग हुए जो नई सोच और नए विचार लेकर आए। विश्वास, विश्वास का मतलब है इस टाइम पर कौन-कौन से नए धर्म और नई आस्थाएं विकसित हुई। इमारतें, इमारतों में हम जानेंगे मंदिर और बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई जितनी भी इमारतें हैं उनके बारे में हम इस चैप्टर में चर्चा करेंगे। इस चैप्टर में हम जानेंगे 600 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईस्वी तक, यानी 1000 वर्ष का समय है जो अनेक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसमें हम दार्शनिकों के बारे में पढ़ेंगे और बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे। इन दोनों धर्मों के संस्थापक क्षत्रिय थे और समाज की रूढ़िवादी संरचना से संतुष्ट नहीं थे। इन रोमांचक विचारों और विश्वासों की दुनिया के पुनर्निर्माण के लिए इतिहासकार जिन स्रोतों का प्रयोग करते हैं उनमें बौद्ध, जैन और ब्राह्मण ग्रंथों के अलावा इमारतों और अभिलेखों जैसे प्रभूत मात्रा में उपलब्ध भौतिक साक्ष्य हैं। उस युग की बची हुई इमारतों में सांची का स्तूप एक सुरक्षित इमारत है। यह स्तूप इस चैप्टर का एक प्रमुख केंद्र बिंदु है। सांची के स्तूप के बारे में हम जानेंगे। भोपाल राज्य के प्राचीन अवशेषों में सबसे अद्भुत सांची कनखेड़ा की इमारतें हैं। नाइनटीन्थ सेंचुरी के यूरोपियों में सांची के स्तूप को लेकर काफ़ी दिलचस्पी थी। फ्रांसीसियों ने सबसे अच्छी हालत में बचे हुए सांची के पूर्वी तोरण द्वार को फ्रांस के संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए शाहजहां बेगम से फ्रांस ले जाने की आज्ञा मांगी। कुछ समय के लिए अंग्रेजों ने भी ऐसा ही प्रयास किया। सौभाग्यवश दोनों ही बड़ी सावधानी से बनाई प्लास्टर प्रतिकृतियों से संतुष्ट हो गए। इस प्रकार मूल कृति भोपाल राज्य में अपनी जगह पर ही रही। भोपाल के शासकों शाहजहां बेगम एवं उनकी उत्तराधिकारी सुल्तान बेगम ने इस प्राचीन स्थल के रखरखाव हेतु धन का अनुदान भी दिया। इसी कारण जॉन मार्शल ने सांची पर लिखे गए महत्वपूर्ण ग्रंथों को सुल्तान जहां को समर्पित किया। सुल्तान जहां ने वहां पर एक संग्रहालय और अतिथिशाला बनाने के लिए भी अनुदान दिया। वहां रहते हुए जॉन मार्शल ने अनेक पुस्तकें लिखी। इन पुस्तकों के विभिन्न खंडों के प्रकाशन में भी सुल्तान जहां ने अनुदान दिया। शायद हम इस मामले में भाग्यशाली रहे कि इस स्तूप पर किसी रेल ठेकेदार या निर्माता की नज़र नहीं पड़ी। यह उन लोगों से भी बचा रहा जो ऐसी चीज़ों को यूरोप के संग्रहालयों में ले जाना चाहते थे। बौद्ध धर्म की इस महत्वपूर्ण केंद्र की खोज से आरंभिक बौद्ध धर्म के बारे में हमारी समझ में महत्वपूर्ण परिवर्तन आए। आज यह जगह भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के सफल मरम्मत और संरक्षण का जीता जागता उदाहरण है। नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे यज्ञ की परंपरा, यज्ञ और विवाद, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thanks for watching.